आगे मैं चाहती हूँ कि बस भगवान की ब्लेसिंग ऐसी ही बनी रहे और मेरे पेरेंट्स को मैं और ज़्यादा प्राउड कर सकूँ।
बड़े एग्जाम्पल देना पड़े तो बताइए आपका निशाना कितना सटीक हो सकता
अगर आपकी नोज़ पे कोई पिन लगी हुई है मैं उसे हटा सकती हूँ आराम से।
है? अच्छा। नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं Garima भारती। महिला सशक्तिकरण का अगर आप उदाहरण ढूंढने निकलेंगे तो हमारे Bihar में आपको कई ऐसे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जो आपको चौंका कर रख देंगे। आप रिवॉल्वर वाली मुखिया को ही देख लीजिए, कमर में रिवॉल्वर रखकर पूरे गांव की रक्षा करती हैं। आप श्रेयसी सिंह को देख लीजिए, जमुई से विधायक हैं लेकिन देश का नाम ऊंचा कर रखा है उन्होंने, शूटिंग करती हैं और साथ ही साथ कई मेडल्स भी जीते हैं। आज हम आपको एक ऐसी लड़की से मिलवाने जा रहे हैं जिसकी उम्र अभी ठीक से 18 साल भी नहीं है, लेकिन 15,000 से ज़्यादा गोलियां चला चुकी हैं ये और कई सारे मेडल्स भी जीते हैं। देश के लेवल पर भी खेला है इन्होंने और इंटरनेशनल लेवल पर भी कई टूर्नामेंट्स खेले हैं। हम आपको मिलवाने जा रहे हैं Jaanvi Bharatiya से। स्वागत है Live Cities में।
Thank you.
आपकी उम्र मैंने सुना है 18 साल भी नहीं है अभी।
हाँ जी, नहीं है।
कब हो जाएंगे आप 18?
फिफ्टींथ मार्च को अभी।
ओके, तो जल्द ही इनका बर्थडे होने वाला है और मार्च के 15 तारीख को 18 साल की होने वाली हैं। सुना है 15,000 से ज्यादा गोलियां चला ली आपने।
हाँ जी।
ये आपकी, इसको क्या कहेंगे, राइफल कहेंगे?
राइफल, राइफल कहते हैं।
जरा दिखाइए हमें। तो ये आ, आप इसी पर्टिकुलर राइफल से शूटिंग करती हैं और कौन-कौन से टूर्नामेंट्स आप खेल चुकी हैं स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल?
या मैंने स्टेट्स उत्तरा उत्तरांचल से खेलती हूँ मैं, तो उत्तराष्ट्र उत्तरांचल स्टेट राइफल एसोसिएशन से मैंने तीन स्टेट्स खेले हैं, कई इंटर स्कूल्स खेले हैं, एस जी एफ आई खेला है, नॉर्थ जोन शूटिंग चैम्पियनशिप में पार्टिसिपेट किया है, all India shooting level championships खेले हैं, नेशनल्स खेले हैं और दो इंटरनेशनल्स खेले हैं, एक हैनोवर में और एक पिल्जन में।
आपको इस बात के लिए किन्होंने प्रेरित किया कि शूटिंग ही करनी चाहिए या फिर किन्होंने सिखाना शुरू किया?
सिखाने का, शूटिंग में ज्वाइन करूँ इसका पूरा आइडिया मेरे मम्मा का था, पर उसके लिए हमेशा मेरे को मोटिवेट मेरे कोच मिस्टर अनिल ठाकुर ने किया, बहुत ज़्यादा किया, क्योंकि पहले सिर्फ फेलियर्स आए और उस टाइम पे ही सपोर्टेड अ लॉट। उन्हें हमेशा मोटिवेट किया कि फेलियर्स ही इंसान को सिखाते हैं, सक्सेस नहीं सिखाते हैं। And my father, he had always he has always been there, मतलब उन्हें कभी नहीं कहा कि पढ़ाई पे फोकस करो या फिर ऐसे कुछ भी। ही वॉज ऑलवेज कि नहीं तो चाहोगी दोनों होंगे।
चलिए, आप अभी कौन से स्कूल या कौन से कॉलेज में?
अभी मैं फ़िलहाल यूनिसन वर्ल्ड स्कूल देहरादून में पढ़ती हूँ और मैं अभी कमिंग टेन फिफ्टीन डेज़ में ट्वेल्थ ग्रेड में चली जाऊँगी।
ओके, अभी आप ट्वेल्थ ग्रेड में गई भी नहीं है, आपने 15,000 से ज़्यादा गोलियां चला रही है। आपके स्कूल में ही ये शूटिंग सिखाई जाती है?
हाँ जी, मेरी पूरी ट्रेनिंग मेरे स्कूल में ही हुई है मिस्टर अनिल ठाकुर के अंडर।
ओके, तो आगे का क्या प्लान है, आप क्या चाहती हैं?
आगे मैं चाहती हूँ कि बस भगवान की ब्लेसिंग ऐसी ही बनी रहे और मेरे पेरेंट्स को मैं और ज़्यादा प्राउड कर सकूं। मेरे कोच ने मेरे अंदर बहुत ज़्यादा टाइम और बहुत मेहनत इन्वेस्ट किया है, मैं उनका थोड़ा सा पे बैक कर सकूं।
आगे कुछ टूर्नामेंट्स होने वाले हैं, आप उसमें पार्ट करने वाली हैं?
हाँ जी, अभी लगातार टूर्नामेंट्स हैं क्योंकि कोविड की वजह से बहुत लंबा ब्रेक हो गया था। सो, अभी अप्रैल में हमारे नॉर्थ जोन्स हैं, उसके बाद मई में नेशनल्स हैं और मैचेस कंटिन्यू रहेंगे अब।
तो आ, कैसा लगता है, आप एक लड़की हैं, अभी उम्र भी उतनी ज़्यादा नहीं हुई है, आ, Bihar की रहने वाली हैं, Bihar के लिए लोग क्या-क्या कहते हैं आपको भी मालूम है, लेकिन Bihar में प्रतिभा की कमी नहीं है, हमने कई दफ़े कहा है, उसका जीता जागता उदाहरण खुद आप भी हैं। तो आ, क्या लगता है आप दूसरे स्टेट में जाकर कहीं ना कहीं आप तो अपने स्टेट को ही रिप्रेजेंट कर रही हैं, आपको तो लोग एक बिहारी के रूप में ही जानते
हाँ जी बिल्कुल। एंड uh, बात स्टेट की नहीं है एट द मोमेंट, थोड़ा सा मैं बात क्या होता है, हम नेशन को ही रिप्रेजेंट करते हैं, चाहे उत्तराखंड है चाहे Bihar है, आता तो इंडिया के अंदर अंदर ही है और मैं बिहारी तो हमेशा ही रहूँगी।
हैं। ओके, तो आगे के क्या प्लान्स हैं? अगर आ, आपके शौक़ को देखें तो आप शूटिंग कर रही हैं, तो क्या लगता है आप देश की सेवा करेंगी आगे जाकर या फिर किसी और करियर को चुनेंगी?
नहीं, हाँ जी बिल्कुल, मैं देश की सेवा ही करना चाहूँगी।
जी, किस तरह से, कुछ तो सोचा होगा।
फ़िलहाल मेरा प्लान आईपीएस का है।
ओके, तो यूपीएससी करके आईपीएस में आप जाना चाहती हैं और देश की सेवा करना चाहती हैं। और मैंने आपके राइफल में एक और चीज़ देखी, आपने एक लाल रंग का धागा बांध रखा है, वो क्यों है?
हाँ जी, लोग कहते हैं ना भगवान की दुआओं के बिना कुछ नहीं हो सकता है, सो मेहनत भी और दुआएं भी।
चलिए, आपने बताया कि आपकी माँ ने आपको प्रेरित किया शूटिंग करने के लिए, क्या वो भी शूटिंग करती हैं?
हाँ जी, वो भी एक स्टेट लेवल शूटर रह चुकी हैं।
ओके, और आगे का कुछ बताइए कि क्या प्लान्स है आपके शूटिंग को लेकर?
मेरी शूटिंग के ये प्लान्स हैं कि बस मैं फोकस करती रहूँ और सबके ब्लेसिंग्स बनी रहें और मेरा प्लान फ़िलहाल ओलंपिक 2024 है।
न्यूज़ वगैरह देखती हैं आप?
हाँ जी बिल्कुल।
तो किस तरह की खबरें तो लगातार आती रहती हैं क्राइम को लेकर, लड़कियों पर किसी ने किसी तरह का कुछ मोलेस्ट कर लिया और तरह-तरह की चीज़ें होती रहती हैं, तो आपको ये सब सोचकर क्या लगता है, आप क्या करेंगे अगर ऐसे लोग आपके सामने आ गए?
ऐसे लोगों को तो मार ही देना चाहिए सीधे गोली, बिकॉज़ एक इंसान लड़का या लड़की है तो सारे ह्यूमन बीइंग्स ही, और ह्यूमन बीइंग्स के लिए वर्ल्ड बना है। अगर कोई यहाँ पे रह ही नहीं पा रहा है तो जो लोग नहीं रहने दे रहे हैं उनको रहने की ज़रूरत ही नहीं है।
तो मतलब कोई दुश्मन सामने आए तो उसको ढेर करने की पूरी कैपेसिटी रखती हैं।
बिल्कुल।
चलिए, और अगर जहाँ तक बात आती है गर्ल एजुकेशन की, लोग बहुत सारी जगहों में आज भी ऐसा होता है कि लड़कियाँ पढ़ने नहीं जाती हैं, आपके परिवार वालों का इतना सपोर्ट है कि आज आप शूटिंग कर रही हैं, ऐसे लोग जो अभी भी लड़कियों को नहीं पढ़ा रहे हैं, आप उनको लेकर क्या कहना चाहेंगे?
लड़का लड़की में कोई फ़र्क नहीं होता है, और अगर लड़के जो चीज़ कर सकते हैं, लड़कियाँ भी डिट्टो सेम चीज़ बहुत अच्छे से कर सकती हैं। इसे जेंडर के बेसिस पे हमें स्पेसिफाई नहीं करना चाहिए। और जहाँ तक पढ़ाने लिखाने की बात है, पढ़ाई एक इंसान की बेसिक नीड होती है, उसकी वजह से इंसान का पूरा वजूद होता है, तो किसी से वो छीनना बहुत गलत है। इसलिए education should be for all.
अब शूटिंग को लेकर कुछ बात कर लेते हैं कि कितना मुश्किल रहता है, किस तरह से आप, आप लोगों को बताया जाता है शूटिंग करने के लिए और ये कैसे फंक्शन करता है पूरा राइफल?
ये राइफल में हम यहाँ पे पैलेट डालते हैं, यहाँ पे, और फिर हम यहाँ से देखते हैं फ्रंट साइड को और फिर हम शूट करते हैं।
जी। ओके, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो वहाँ से फिर वो भी दिखाई देगा।
हाँ, ये फिर हमें सर्कल, उसमें भी एक सर्कल है, फिर सर्कल के थ्रू हम टारगेट को देखते हैं।
ओके, और टारगेट किस तरह का होता है?
टारगेट कुछ इस तरह का होता है,
ओके, तो आप ये देख पा रहे हैं ये टारगेट, मतलब इसका कोई बड़ा स्ट्रक्चर रहता है या फिर ये सेम टू सेम, मतलब इतना छोटा, कितनी दूर पर रहता है ये?
यही टारगेट लगता है टेन मीटर्स
दस मीटर की दूरी पर ये रहता है और अ, बिल्कुल इसके बीच में गोली मारनी होती है।
जो पॉइंट है।
जी आप देख लीजिए, कितनी बार आपने बिल्कुल सेंटर में गोली मारी है?
कई बार
कई बार, कोई काउंट नहीं है।
कोई काउंट नहीं है।
चलिए, तो कैसा लगता है जब आ, बहुत सारे लोगों के बीच में आप जीत कर निकलती होंगी तो कैसा महसूस होता है?
मुझे बहुत प्राउड और साथ ही साथ ब्लेस्ड फील होता है बिकॉज़ जो है आज मेरे पेरेंट्स, मेरे कोच और मेरे स्कूल की वजह से ही है।
स्कूल में दोस्तों का कितना सपोर्ट मिलता है जब आप चीयर करते हैं लोग?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, स्पेशली जब फेलियर्स आते हैं, जो कि बहुत आते हैं। सो, मतलब वो तो सेम है ना, उनको तो फ़र्क ही नहीं पड़ता। So they are always the same and they cheer you up a lot and they have always been there.
जी, बहुत सारे पेरेंट्स का ये मानना होता है कि अगर बच्चा कोई पर्टिकुलर स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा इंडल्ज है, बहुत ज़्यादा खेलना चाहता है उसको, तो उसकी पढ़ाई लिखाई डिस्टर्ब हो जाती है। आपको लगता है कि आपके शूटिंग की वजह से आपकी पढ़ाई पर कोई असर पड़ा है?
वो बच्चे टू बच्चे डिपेंड करता है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। सिर्फ एक डांसर डांसर नहीं है, वो एक्टिंग भी करता है। सिर्फ जो म्यूजिशियंस होते हैं वो सिर्फ टीचर नहीं होते हैं, कुछ म्यूजिशियंस टीचर्स भी होते हैं और ब्रांड में बैंड में बजाते भी हैं। सो दो चीज़ें एक साथ, बिल्कुल, तो दो चीज़ें एक साथ बिल्कुल की जा सकती हैं।
परफॉर्मर भी होते हैं।
एंड इट्स ऑल अबाउट अगर जहाँ चाहे वहाँ रहें।
बैलेंस बनाना कितना आसान और कितना मुश्किल है पढ़ाई और मेहनत बहुत करनी
आसान तो कुछ भी नहीं है, बहुत मेहनत बहुत करनी पड़ती है। टाइम्स टफ हो जाते हैं तो बोर्ड्स आ जाते हैं, क्योंकि बोर्ड से दो हफ्ते पहले तक मेरे मैचेस चल रहे थे। सो फिर मेरे पेरेंट्स को भी एक बार लगा था बोर्ड्स हैं अब तो पढ़ ले, but they understood and they were never like कि नहीं आप छोड़ दो अब पढ़ो। दे ऑलवेज सपोर्टेड कि हो जाएगा बेटा, जो होगा अच्छा होगा।
स्पोर्ट्स में जो भी लोग जाते हैं उनके लिए एक ख़ास तरह का खाना पीना, एक्सरसाइजेज, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जो लोग शूटिंग करते हैं, मैं जानना चाहती हूँ कि उन्हें किन चीज़ों का ख्याल रखें। आपको मेडिटेशन वगैरह करना पड़ता है क्योंकि ये सारी चीज़ें तो कंसंट्रेशन और फोकस पर बनी है।
मेनली हमें अपने फोकस पे बहुत ध्यान देना पड़ता है और हमारी बॉडी की बैलेंस होनी चाहिए, वरना बैलेंस बिगड़ेगा, राइफल नहीं संभलती है। तो उसके हमें डाइट का काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है। हम ज़्यादा फैटी फूड नहीं खा सकते हैं, हमें अपना वेट भी, हमारा वेट ज़्यादा फ्लक्चुएट भी नहीं करना चाहिए। सो, उन सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। और मेडिटेशन तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज़ आपको अपना माइंड एकदम ज़ीरो करके कोई भी थॉट नहीं आना चाहिए आप शूटिंग कर रहे हो, वरना उसे हैम्पर कर देगा।
सिर्फ निशाना बिल्कुल टारगेट पे होना चाहिए।
सो, हाँ, should not be thinking about anything else, so you need to work on that.
Jaanvi, आपका निशाना कितना सटीक है? आपने तो बताया कि आपने कई सारे मेडल्स जीते हैं, हमने मेडल्स देखे भी। ऐसे आम जिंदगी में अगर कोई उदाहरण देना पड़े, एग्जाम्पल देना पड़े, तो बताइए आपका निशाना कितना सटीक हो सकता
अगर आपकी नोज़ पे कोई पिन लगी हुई है, मैं उसे हटा सकती हूँ आराम से।
है? अच्छा। तो मेरी अगर नाक पर कोई पिन लगी है तो Jaanvi निशाना लगा सकती है और उसे हटा सकती है। इतना सटीक और इतना सॉलिड निशाना है आपका। तो आपने पटना की Jhanvi Bharatiya को सुना, देहरादून में पढ़ाई करती हैं, शूटिंग करती हैं, कई नेशनल टूर्नामेंट्स में हिस्सा ले चुकी हैं, दो इंटरनेशनल्स खेल चुकी हैं और स्टेट लेवल पर तो इन्होंने कई सारी प्रतियोगिताएं जीती है। अगर आपके बच्चे भी चाहते हैं कि वो आ, किसी और स्पोर्ट्स में जाए तो Jaanvi आपके लिए प्रेरणा का स्रोत हो सकती है। किस तरह से उन्होंने बताया कि पढ़ाई और स्पोर्ट्स के बीच में बिल्कुल बैलेंस बना हुआ रहता है और जब आपका बच्चा कहीं से जीत कर आता है, जैसा कि आपने खुद बताया कि आपके पेरेंट्स कितना गर्व महसूस करते हैं, आपको अपने पेरेंट्स के लिए कितना अच्छा महसूस होता है, तो बिल्कुल लड़कियों को स्पोर्ट्स में आगे बढ़ाना चाहिए क्योंकि कहीं ना कहीं आगे जाकर सपोर्ट मिल ही जाता है। बहुत स्टीरियोटाइप्स भी है ना स्पोर्ट्स को लेकर कि आपको कोई सपोर्ट नहीं करेगा।
बहुत ज़्यादा, स्पेशली ये माइंडसेट ये है कि जो स्पोर्ट्स कर रहा है वो पढ़ाई तो बिल्कुल नहीं कर सकता है, या फिर
और एक चीज़ और है कि करियर ही नहीं है, सीधे लोग ये कह देते हैं कि
हाँ, कि यहाँ पे तो फिर पैसे हैं ही नहीं, पैसे मिलेंगे नहीं तो मैं बाद में क्या करूँगी, गोलियों से पेट नहीं भरेगा। ये तो बहुत ही ज़्यादा हर्ड डायलॉग है कि गोलियों से पेट नहीं भरेगा। सो पर ये एक बहुत बड़ा स्टीरियोटाइप है, ऐसा कुछ नहीं होता है। हर चीज़ से यू कैन अर्न, अगर आप में अर्न करने की वो चीज़ है so you will earn, anyways you will earn.
Earning से भी ज़्यादा चीज़ है ना सेटिस्फैक्शन।
हाँ, सेटिस्फैक्शन बहुत बड़ी चीज़ है। अगर आप कोई काम कर रहे हो, बहुत पैसा है, पर you are not satisfied, तो आप कभी खुश नहीं रहोगे, और लाइफ में खुशी से बढ़ के है क्या?
बिल्कुल। तो सेटिस्फैक्शन एक बहुत बड़ी चीज़ है। पैसे तो हर चीज़ में मिल ही जाते हैं, लेकिन वो चीज़ जो आपको खुशी दे वो आप ज़रूर करें। Jaanvi को आपने देखा, उन्होंने बताया कि दुश्मन सामने आ जाए तो ढेर कर देंगी। साथ ही साथ इन्होंने अपने पूरे परिवार और Bihar का नाम भी रोशन किया है। Live Cities के साथ आप बने रहें, इसी तरह के लोगों से हम आपको मिलवाते रहेंगे जो आपको प्रेरणा देंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लेटेस्ट अपडेट्स के लिए Facebook पेज को ज़रूर लाइक करें। धन्यवाद।